नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम देखेंगे हिंदी मॉडल टेस्ट नंबर दो। दोस्तों इससे पहले हमने एक मॉडल टेस्ट देख लिया है दोस्तों, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसमें भी आप जरूर भाग लें। और दोस्तों ये मॉडल टेस्ट पेपर इसलिए लेकर आ रहे हैं क्योंकि आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मिलते रहे। दोस्तों आपसे अनुरोध रहेगा कि आप अंत के अंदर तीस में से कितने क्वेश्चन आप सही अटेंड करते हैं वो कमेंट करके बताएं। हर एक क्वेश्चन का अपना आंसर है वो देते रहे दोस्तों। और दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक और शेयर अधिक से अधिक करें दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्रतिदिन आपको मॉडल टेस्ट पेपर यहाँ पर मिलेगा। तीस मॉडल टेस्ट पेपर हमारा हिंदी को देने का उद्देश्य है दोस्तों। तीस इंटू तीस यानी कुल आपको नौ सौ क्वेश्चन मिलेंगे दोस्तों, जिनमें से साढ़े चार सौ क्वेश्चन आपको जो व्याकरण से संबंधित रहेंगे और साढ़े चार सौ क्वेश्चन ही शिक्षण विधियों से रहेंगे। तो एक बार सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें, जिससे आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन है वो मिलता रहे। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है दोस्तों। प्रशिक्षित शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय है। बहुत अच्छा क्वेश्चन आया दोस्तों। जो शब्द दिया आपको वो क्या दिया है, प्रशिक्षित दिया है। इसके अंदर आपको क्या क्या बताना है, उपसर्ग और प्रत्यय बताना है। प्र प्लस इत, प्र प्लस शित, प्र प्लस इत, प्र प्लस त। तो प्रशिक्षित, प्रह प्लस शिक्ष प्लस इत। तो यहां पर दोस्तों उपसर्ग तो आपका रहेगा प्र और जो आपका प्रत्यय रहेगा वो रहेगा इत। तीन नंबर ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा यहां पे, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तत्काल शब्द का संधि विच्छेद होगा। तय प्लस अकाल, तत् प्लस काल, तद प्लस काल, तत् प्लस काल। तो दोस्तों यहां पे आपका सही आंसर रहेगा तद प्लस काल। यहां पे देख के बाद में, देख के बाद में क आया है, क वर्ग आया, इस वजह से जो आपका त है, द है वो किसमें बदल जाएगा, अपने प्रथम वर, जो वर्ग है, प्रथम वर्ण है उसमें, वर्ग के प्रथम वर्ण में है जो द बदल जाएगा तो तय हो जाएगा और बन जाएगा तत्काल। तीन नंबर ऑप्शन यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, क्या ये अंतर केवल सोचने के कौशल के होने या न होने का कारण है? रेखांकित शब्द आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है तो मैं लगा देता हूं। यह है, यहां पर यह है क्या है, संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है या अव्यय है। तो यहां पर यह है वो रहेगा, क्या यह अंतर सोचने, यह है किसी के बारे में, तो दो नंबर ऑप्शन सर्वनाम रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। बुद्धि शब्द है, संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है या विशेषण है। तो जो बुद्धि शब्द होता है दोस्तों वो सर्व संज्ञा होता है दोस्तों। क्या होता है, संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
कौशल शब्द में निम्न में से किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? कौशल आपको शब्द दिखाई दे रहा है, इसके अंदर कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? अल प्रत्यय है, अ प्रत्यय है, इल प्रत्यय है या आल प्रत्यय है? तो यहां पर हम देखते हैं आल नहीं हो सकता, इल नहीं हो सकता। अब अल और ए की बात करते हैं तो आपका सही आंसर दो नंबर ऑप्शन रहेगा ए। ए प्रत्यय लगा हुआ है कौशल के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जाति शब्द है, जाति जो शब्द है वो पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है या इनमें से कोई नहीं। तो जाति शब्द क्या है दोस्तों? स्त्रीलिंग शब्द होता है। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा का बहुवचन रूप बताइए, यानी भाषा का बहुवचन रूप बताना है आपको। भाषाओं, भाषाएं, एक व दो दोनों ही या इनमें से कोई नहीं। भाषा का बहुवचन रूप, भाषा का बहुवचन दोस्तों भाषाओं भी होता है और भाषाएं भी होता है। एक व दो आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। साहित्य की संपन्नता और उसका विकास परम आवश्यक है, ये वाक्य है। साहित्य की जो संपदा है, संपन्नता है और जो उसका विकास है वो परम आवश्यक है। ये वाक्य वर्तमान काल का है, भूतकाल का है, भविष्य काल का है या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर है आ रहा है तो वर्तमान काल का रहेगा। दोस्तों आप सभी को बताना चाहता हूं कि हमारी जो हिंदी व्याकरण है और शिक्षण विधियों के तो हमने दोस्तों 500 क्वेश्चन है वो कंप्लीट करा दिए हैं और साथ में आपको शॉर्ट के अंदर वीडियो भी मिल जाएंगे चैनल पे। लेकिन जो अगर व्याकरण की अगर आप बात करते हो तो व्याकरण की हमारी क्लासें चल रही है, प्रतिदिन आपको एक क्लास व्याकरण की मिलती है, तो वो क्लासें आप जरूर अटेंड करें। आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी हिंदी की, उसके अंदर वो क्लासें मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रभाषा की उन्नति की द्योतक होती है। राष्ट्रभाषा है, राष्ट्र की उन्नति की क्या होती है? द्योतक होती है। ये वाक्य है भूतकाल का, वर्तमान काल का, भविष्य काल का या इनमें से कोई नहीं। राष्ट्रभाषा राष्ट्र की उन्नति की द्योतक होती है, वर्तमान में बात कर रहा है तो ऑप्शन दो क्या रहेगा आपका? वर्तमान काल सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट है, कवियों शब्द का एकवचन रूप है। कवियों शब्द का एकवचन रूप क्या होगा? कवि होगा, कवि होगा, कवि होगा या इनमें से कोई नहीं। कवियों, कवियों का एकवचन कवि होगा दोस्तों। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
मैं तुमसे विवाह करना चाहती थी, ये सरल वाक्य है, ये मिश्र वाक्य है, या ये संयुक्त वाक्य है, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको एक बात और बता देना चाहता हूं मैं कि दोस्तों अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कुछ भी संशय लगे या कुछ ऐसा लगे कि इसमें कुछ गलती हो रही है तो आप कमेंट करें दोस्तों, कमेंट करके बताएं कि सर आपने इस क्वेश्चन के अंदर कुछ गलत कर दिया है, तो उसका भी वहां पर आपको जवाब दिया जाएगा दोस्तों। देखते हैं, मैं तुमसे विवाह करना चाहती थी, मैं तुमसे विवाह करना चाहती थी, ये एक सरल वाक्य है दोस्तों, ऑप्शन एक सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। जैसा करोगे वैसा भरोगे, सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, या इनमें से कोई नहीं। जैसा करोगे वैसा भरोगे, यह मिश्र वाक्य है दोस्तों। जैसा आप अभी करोगे वैसा आगे भरोगे। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। तवे की बूंद होना, तवे की बूंद होना, बहुत कीमती होना, तुरंत अदृश्य हो जाना, तुच्छ कार्य करना, महत्वहीन होना। तवे के ऊपर जैसे ही आप पानी की बूंद डालोगे वो तुरंत गायब हो जाएगी, मतलब तुरंत अदृश्य हो जाना। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। पानी मतने से घी नहीं निकलता, पानी को अगर मथा जाता है तो उससे घी नहीं निकलता है। छोटे कार्य करने से कोई लाभ नहीं, व्यर्थ की बेस से कोई लाभ नहीं, घी दही से निकलता है, उपरोक्त सभी। अगर आप पानी को मतोगे तो उससे घी नहीं निकलेगा, मतलब आप अगर व्यर्थ की कोई बात करोगे या बहस करोगे तो उससे आपको कोई लाभ नहीं होगा। दो नंबर ऑप्शन, व्यर्थ की बहस से कोई लाभ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पंच कहे बिल्ली तो बिल्ली, पंच कहे बिल्ली तो बिल्ली, अपनी अलग अलग राय, जो सबकी राय सो अपनी राय, पंचों में अत्यधिक विश्वास, इनमें से कोई नहीं। पंच कहे बिल्ली तो बिल्ली, मतलब जो सबकी राय हो सो अपनी राय होती है। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। अब देखेंगे दोस्तों हम शिक्षण विधियों के क्वेश्चन, पंद्रह रहेंगे शिक्षण विधियों के क्वेश्चन। पहला है, आगमन विधि को अन्य किस नाम से जाना जाता है? विश्लेषण विधि, सामान्य अनुमान विधि, उदाहरण विधि, उदाहरण विधि या सत्यापित विधि। तो सही जो आपका रहेगा क्वेश्चन नंबर छियालीस का दोस्तों, जो आगमन विधि है वो चलती है उदाहरण से नियम की ओर, इसलिए इसको उदाहरण विधि के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
किंडरगार्टन विधि का विकास किया मोंटेसरी ने, फ्रोबेल ने, डोल्टन ने या आर्मस्ट्रांग ने? जो किंडरगार्टन विधि है इसका विकास फ्रोबेल ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। गहन अध्ययन निष्ठ शिक्षण में मौन वाचन किस कक्षा से प्रारंभ किया जाना उचित होगा? गहन अध्ययन निष्ठ में अध्ययन निष्ठ है, गहन अध्ययन कर रहे हैं आप, तो उसके अंदर मौन वाचन की किस कक्षा से प्रारंभ करना उचित होगा दोस्तों? प्रथम कक्षा से, कक्षा पांच से, कक्षा छह से या कक्षा तीन से? तो सही रहेगा आपका दो नंबर ऑप्शन कक्षा पांच से दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भाषा की शिक्षा देते समय इनमें से किस सूत्र का आश्रय लेना चाहिए? भाषा की शिक्षा देते समय आप इनमें से किस सूत्र का आश्रय लेंगे दोस्तों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आप अपने ऊपर खुद यह सोच के चलो कि आप शिक्षक हैं तो आप इस क्वेश्चन का आसानी से जवाब दे सकते हैं। कठिन से सरल की ओर, सरल से कठिन की ओर, अज्ञात से ज्ञात की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर। भाषा की शिक्षा है दोस्तों वो सरल से कठिन की ओर दी जाती है। दो नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा यहाँ पे, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। व्याकरण की शिक्षा में किस प्रणाली का प्रयोग किया जाता है? जो व्याकरण की शिक्षा होती है उसके अंदर किस प्रणाली का है जो प्रयोग किया जाता है? प्रत्यक्ष प्रणाली का, परोक्ष प्रणाली का, आगमन प्रणाली का या निगमन प्रणाली का? बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। तो दोस्तों बात कर रहे हैं हम व्याकरण की शिक्षा में, तो व्याकरण की शिक्षा के अंदर दोस्तों उदाहरण से नियम की ओर चलना चाहिए, तो समझ में बहुत बेस्ट आता है। तो तीन नंबर ऑप्शन आगमन प्रणाली का। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है, हिंदी शिक्षण में दुर्बल एवं मंदबुद्धि छात्रों के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है? हिंदी शिक्षण के अंदर जो दुर्बल एवं मंदबुद्धि छात्र है उनके लिए कौन सी विधि है जो उपयुक्त रहेगी? प्रश्नोत्तर विधि, पुस्तक विधि, समस्या विधि या लेख विधि? दुर्बल व मंदबुद्धि छात्रों के लिए आपको कोई चीज समझ में नहीं आती है तो क्या बोला जाता है, इसको लिख लिख कर पढ़ो, आपको समझ में आ जाएगी या याद हो जाएगी। तो लेख विधि, चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सी रचना शिक्षण की विधि नहीं है? परामर्श विधि, भाष्य विधि, रूपरेखा विधि या निर्देशन विधि? यहाँ पे कौन सी रचना है जो शिक्षण की विधि नहीं है दोस्तों? तो परामर्श विधि, भाष्य विधि, रूपरेखा विधि या निर्देशन विधि। तो सही जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा दोस्तों भाष्य विधि। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। भाषा शिक्षण के सिद्धांत है प्रेरणा का सिद्धांत, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत या उक्त सभी। भाषा शिक्षण के सिद्धांत कौन कौन से हैं? तो प्रेरणा का सिद्धांत भी है, क्रिया द्वारा सीखने का सिद्धांत भी है, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत भी है। उपरोक्त सभी आपके सही रहेंगे, चार नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट में चलते हैं। सामूहिक वाचन में पाठ का वाचन पहले कौन करता है? अध्यापक, समूह का नेता, समूह का छात्र, कोई नहीं। सामूहिक वाचन कर रहे हैं कक्षा के अंदर, तो सामूहिक वाचन सबसे पहले कौन करेगा? उसमें वाचन पाठ का अध्यापक करेगा। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों। सहस्वर वाचन का अभ्यास कौन सी कक्षाओं में होता है? सहस्वर जो वाचन है उसका अभ्यास है कौन सी कक्षाओं के अंदर होता है दोस्तों? छोटी कक्षाओं में, माध्यमिक कक्षाओं में, उच्च कक्षाओं में या उच्च माध्यमिक कक्षाओं में। तो दोस्तों बहुत सारे साथियों को मैंने कल कमेंट देखे थे कि सर आपकी जो क्लास है, वीडियो आते हैं, इनके हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं। तो आप सभी से मैं एक बात कहना चाहता हूं कि दोस्तों चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया तो उसके अंदर जो बेल आइकन है उसके अंदर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, जिससे आपके पास मैसेज आता रहे। और जो भी साथी वीडियो देख रहे हैं सभी अभी के अभी उसको एक बार ऑन कर ले, आपके नीचे ही आपको मिल जाएगा बेल आइकन, उसमें ऑल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर ले, जिससे हर जो नया वीडियो आता है, नया टेस्ट आता है, उसकी लिंक है आपके पास सबसे पहले पहुंचती रहे दोस्तों। तो सही आंसर रहेगा सस्वर वाचन का अभ्यास कौन सी कक्षाओं में करना चाहिए? छोटी कक्षाओं में। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। रेडियो की सीमाओं को कौन सा सर्वे साधन दूर कर सकता है? जो रेडियो की सीमाएं होती है उनको कौन सा सर्वे साधन है जो दूर कर सकता है? ग्रामोफोन, लिंगुआफोन, टेप रिकॉर्डर, उक्त कोई नहीं। तो रेडियो की सीमाओं को टेप रिकॉर्डर है दोस्तों वो क्या कर सकता है? दूर कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारत सरकार ने दूरदर्शन कार्यक्रम में शैक्षिक कार्यक्रम के प्रसारण के लिए प्राथमिकता प्रदान की है। वयस्कों हेतु गैर औपचारिक शिक्षा के लिए दूरदर्शन का अनौपचारिक शिक्षा हेतु प्रयोग, प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के लिए उपरोक्त सभी। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत सरकार ने दूरदर्शन कार्यक्रम के अंदर जो शैक्षिक कार्यक्रम है उसके प्रसारण के लिए प्राथमिकता प्रदान की है, वो किसके लिए की है? वयस्कों हेतु गैर औपचारिक शिक्षा के लिए, दूरदर्शन का जो अनौपचारिक शिक्षा हेतु प्रयोग किया गया उसके लिए, प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के लिए। उपरोक्त सभी आपका चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट है, वस्तुनिष्ठता की रक्षा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त प्रश्न है। बहुविकल्पात्मक, अति लघु उत्तरात्मक, लघु उत्तरात्मक या निबंधात्मक। तो वस्तुनिष्ठ की रक्षा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त प्रश्न कौन से यहाँ पर आपको पूछा गया। चार ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों। बात क्या हो रही है कि वस्तुनिष्ठता, उसकी रक्षा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त प्रश्न कौन से रहेंगे? कौन से रहेंगे दोस्तों इनमें से? अति लघु उत्तरात्मक, दो नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के उपरांत छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए अधिगम की जांच हेतु किया जाने वाला प्रशिक्षण कहलाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है। निदानात्मक परीक्षण, उपचारात्मक परीक्षण, उपलब्धि परीक्षण या उपरोक्त सभी या उक्त सभी। क्वेश्चन को पढ़ें। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के उपरांत छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए अधिगम की जांच हेतु किया जाने वाला परीक्षण उपलब्धि परीक्षण होता है दोस्तों। चलते हैं दोस्तों अंतिम क्वेश्चन की ओर, और सभी साथी है जो अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने सही अटेंड किए हैं। निदानात्मक परीक्षण का मुख्य उद्देश्य है छात्र के ज्ञान का मूल्यांकन करना, शिक्षण विधियों में सुधार करना, अध्ययन के प्रति छात्रों की रुचि का विकास करना, छात्र की कमजोरी का पता लगाना। निदानात्मक परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण के अंदर छात्र की जो कमजोरी होती है उसका पता लगाया जाता है। तो चार नंबर ऑप्शन आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। तो एक बार सभी साथी है वो कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो, ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे और आपने तीस में से कितने क्वेश्चन है जो सही अटेंड किए हैं दोस्तों। फिर बोल रहा हूं दोस्तों, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अधिक से अधिक लाइक करो, और हर एक मेरे साथी है वो अपने जो आसपास है कि जो मित्र है तैयारियां कर रहे हैं उनको हमारे चैनल पर लाने का प्रयास करें। उनके पास इसको लिंक है, इसलिए वीडियो की जो लिंक है इसको शेयर करें।